मंच परासीन कॉंग्रेस के सभी बरिष्ट साथी, प्रेस के मेरे सम्मानी साथियों अभी बड़े विस्तार से आधने रंदीज सिंग सुर्जेवाला जी ने, किसी बिन गुपाल जी ने, हमारे प्रभारी देवंदर यादो जी ने, और हरिश राउज जी ने, अपने अपनी बातें कहीं, उन तमाम बातों से अपने आपको सबत करता हूँ यश्पाल आरिया जी जो मूल रूप से कॉंग्रिस को मजबूत करने के लिए उत्राखंड राज्य के अंदर जाने जाते हैं और मुझे उत्रप्रदेश की विधान सभा में भी यश्पाल आरिया जी के साथ रहने का असर मिला, और चार बार उत्राखंड विधान सभा में भी आपके सानिद्य में रहने का असर मिला हम से बिच्डे जरूर लेकिन यश्पाल आरिया जी कॉंग्रिस की बिचार धारा से ओत प्रोत रहे और जब भी आप मंत्री के रूप में थे मैं नेता प्रतिपक्ष और प्रदेश अद्धिश्ट के रूप में जब समवा दस्तापित करता था तो तब यश्पाल आरिया जी लगातार इस बात को कहते थे कि कॉंग्रिस उत्राखन राज्य के अंदर मजबूत होनी चाहिए और इस परिपेक्ष में कई बार आरिया जी से बात हुई और अंतो गत्वा आज आरिया जी कॉंग्रिस परिवार में सम्मिलित हुए आपका विनंदन और हम स्वागत करते हैं संजीव आरिया जी पहली बार विधायक बने लेकिन राजनितिक परिवार के अंदर होने की वज़े से और जिस तरीके से उन्होंने कॉपरेटिव के माध्यम से और मंडी के माध्यम से अपना राजनितिक जीवन परारंब किया मैं कह सकता हूँ कि वही वज़े रही कि आज वो विधायक के रूप में भी उत्राखंड विधानसभा में रहे और विधानसभा के अंदर जिस तरी बात पूरी मजबुती के साथ करने का काम करते थे तो मैं कह सकता हूँ इनका भोश्च बहुत उजल है और आज वो भी कॉंग्रिस परिवार में समिलित हुए उनका भी मैं अविनंदन और स्वागत करता हूँ लाडी जी मैं समझता हूँ उत्राखंड के अंदर खासतर से किस परिचे के मौताज नहीं है यह हमारे बहुत ही मजबुत साथी रहे इन्होंने सदेव उत्राखंड राजी के अंदर कॉंग्रिस को मजबुत करने का काम किया यह बात दिगर है कि हमसे अलग हुए लेकिन फिर से परिवार में समिलित हुए तो मैं आपका कॉंग्रिस के अंदर कॉंग्रिस बहुत मजबुत स्तिती में खड़ी है और उत्राखंड के लोग कॉंग्रिस की और बड़ी आशा भरी निगासे देख रहे हैं और मैं कहना चाहता हूं कि 2022 के विधान सबाचुनाओं में कॉंग्रिस आ रही है भाजपा जा रही है मैं पुने यश्प लारिया जी का संजीव जी का और लारी जी का कॉंग्रिस परिवार में समलित होने पर हार्दी के बिन अंदर हार्दी स्वागत करता हूं धन्यवाद